आहार, निद्रा, भयमैथुनंच सामान्यमेतत् पशुभिः नराणाम। धर्मो हि तेषाम् अधिको विशेषो धर्मेण हीन पशुभिः समान। एक तो आहार, भोजन, एक निद्रा, एक मन में भय जागना और एक काम भोग करना। ये जैसा मनुष्य में है वैसा ही पशु में है। ये चारों कृतियां मनुष्य के जीवन में भी है, पशु के जीवन में भी है। लेकिन अंतर यह है कि पशु धर्म की उन गहराइयों को समझ भी नहीं सकता, उन्हें धारण भी नहीं कर सकता। मनुष्य के पास एक ऊर्जा है, गहरी ऊर्जा है और एक विधि है जिससे वो अंतर्मन की गहराइयों में जाकर के उस ऊर्जा का उपयोग करता है और धर्म के सही स्वभाव को खूब अच्छी तरह समझ लेता है और फिर अपना जीवन धर्म के अनुसार ढालने लगता है। वह काम पशु नहीं कर सकता। धर्म नहीं हो तो पशु और मनुष्य एक जैसे हैं। ये आहार, ये निद्रा, ये भय और मैथुन, कहने को तो कह दिया कि दोनों में एक समान है, एक समान नहीं है। मनुष्य में और पशु में इस दिशा में अंतर है, इस क्षेत्र में अंतर है। पशु में एक तरह का नेचुरल इंस्टिंक्ट है, एक जन्मजात स्वभाव है, जिससे वो प्रकृति के मोटे मोटे नियमों को खूब समझता है और उसका पालन करता है। मनुष्य के पास जो ऊर्जा है वो गहराइयों से धर्म क्या है, किस तरह से ये काम करता है, कैसे विकार जागते हैं, कैसे बढ़ते हैं, कैसे सिर पर चढ़ जाते हैं और कैसे उनको दूर किया जा सकता है, ये मनुष्य कर सकता है। न करे तो उसका दुर्भाग्य। लेकिन कठिनाई तो ये है कि जो मोटी मोटी बातें हैं प्रकृति के नियमों की, जिसको पशु आसानी से समझता है और उसका पालन करता है, अरे मनुष्य तो वो भी नहीं समझता। गहराइयों से जाकर के धर्म की सच्चाई को उस अवस्था में जड़ों तक समझ जाए, उसके पास ऊर्जा है, उसका उपयोग करना तो बहुत दूर रहा। जो सामान्य बातें हैं जिसको पशु आसानी से समझ जाता है, वो भी नहीं समझता। तो इस मामले में तो ये कहेंगे कि मनुष्य पशु से भी गया गुजरा है।
गुरुजी, ये तो बड़ी अजीब बात कह दी आपने। मनुष्य पशु से भी गया गुजरा है, यह कैसे हो सकता है?
है ही, क्या करें, ये हमारे आंखों के सामने है। जरा इस बात को गौर से देखें, जरा गहराई से देखें तो एक सच्चाई उभर करके आती है। जैसे आहार को लें, भोजन को लें, मनुष्य भोजन करता है, पशु भी करता है। पशु का जब पेट भर जाए भोजन करके तब और कुछ नहीं खाएगा, और मनुष्य का पेट भर जाए तो भी <clears throat> जरा सी कहीं कोई चटपटी चीज देखी तो खा लेगा, जरा कोई मीठी चीज कहीं देखी तो खा लेगा, पेट भरा है फिर भी खा लेगा। पशु ये काम नहीं करता, उसका पेट भरा है तो भरा है। जैसे एक शेर का पेट भरा है, वो आराम कर रहा है, पेट भरा है उसका, बगल से एक हिरण निकला, चला गया, हिरण उसका आहार है, लेकिन फिर भी उस पर हमला नहीं करता, पेट भरा है, आए ना, हिरण आया चला गया। मनुष्य का स्वभाव बड़ा अजीब है, पेट भरा है तो भी कोई जायकेदार आहार आ गया तो खा ही ले। जो स्थिति आहार के बारे में है, वैसे ही स्थिति निद्रा के बारे में है। मनुष्य जब सोता है तो गहरी नींद सोता है, खुर्राटे भरता है। घर में चोर आ गए, सब कुछ लेकर के चंपत हो गए और ये खुर्राटे ही भरता रहा। पशु को जरा सी एक आवाज आई, थोड़ा खटका हुआ तो कान खड़े करता है, आंख खोल के देखता है। मनुष्य तो खुर्राटे भरता रह जाता है। तो ये दोनों में बड़ा अंतर है। भय की भी यही बात है। मनुष्य भयभीत है अपने भविष्य के लिए, अपने बाल बच्चों के भविष्य के लिए। पशु भी भयभीत है अपने लिए, अपने बाल बच्चों के लिए। लेकिन मनुष्य का भय इतना गहरा है। एक घटना 1856 में राजस्थान में अकाल पड़ा, बहुत बड़ा दुर्भिक्ष है, छप्पनिया अकाल उसे कहते थे। बहुत मरे लोग उसमें। खाद्य पदार्थों के दाम इतने ऊंचे हो गए कि सामान्य व्यक्ति खरीद नहीं सके, पेट न भर सके। जब अनेक लोग मरे तो उनमें से कुछ लोगों को, मरे हुए लोगों को, उनकी लाश को जब अर्थी पर रखा तो देखा कुछ लोगों के धोती की अंटी में रुपये बंधे हैं। अरे इनके पास रुपये हैं, फिर ये भूख के मारे क्यों मर गए? तो बात ये हुई कि रुपये तो हैं, लेकिन चिंता है, भय है, इन रुपयों को मैं इस्तेमाल कर लूँगा तो मेरे बच्चे क्या खाएंगे, मेरे बच्चे के बच्चे क्या खाएंगे, उनके बच्चे क्या खाएंगे। कितनी दूर की चिंता रखता है। पशु भी चिंता रखता है अपने बच्चों की, लेकिन कब तक रखता है? जब तक वो नाबालिग हैं तब तक उनके खाने की, पीने की, उनकी रक्षा के सारा देखभाल करता है। जैसे ही बालिग हुए बस अपने पाँव पर खड़े हो गए, अब उसे चिंता नहीं है। तो इस मामले में भी इस कारण से दोनों में बहुत बड़ा अंतर है। भय में भी दोनों में बड़ा अंतर है। अब बात काम भोग की, मैथुन की, दोनों में है, लेकिन कितना बड़ा अंतर है देखो। मैथुन, काम भोग किस लिए किया जाता है? संतान की उत्पत्ति के लिए किया जाता है। पशु प्रकृति के इस नियम को जानता है, तो जब मादा ऋतुमती होती है तब उसके साथ काम भोग करता है ताकि संतान की उत्पत्ति हो, बाकी समय नहीं करेगा। और इधर मनुष्य को देखो, समय बेसमय, ऋतु बेऋतु, पात्र अपात्र, चाहे जब चाहे जिस समय चाहे जिससे काम भोग कर लेगा। तो इस माने में पशु से गया गुजरा है। अपने यहां कहा गया कि पुत्रार्थे कुरुते भार्या, तो संतान उत्पत्ति के लिए काम भोग होता है, तो पुत्रार्थे कुरुते भार्या। पशु इस बात को समझता है, लेकिन मनुष्य नहीं समझता। उसके लिए तो कामार्थे कुरुते भार्या, अपनी काम वासना को पूर्ति करने के लिए काम भोग करता है, नारी से संबंध करता है। मनुष्य इस मामले में भी पशु से बहुत गया गुजरा है। ये मोटी मोटी ऊपर ऊपर की बातें हैं, इसमें भी पशु मनुष्य से आगे है, लेकिन और गहरी बातें हैं वो तो पशु बेचारा जान भी नहीं सकता, वो तो केवल मनुष्य ही जान सकता है। किन गहराइयों में जाकर के धर्म के नियमों को गहराइयों से समझे, कैसे विकार जागते हैं, कैसे उनका संवर्धन होता है, बढ़ते बढ़ते कैसे सिर पर चढ़ जाते हैं, हम होश गंवा देते हैं और जो नहीं करना चाहिए कर देते हैं, नहीं बोलना चाहिए बोल देते हैं, होश नहीं रहता, व्याकुल होते हैं, औरों को व्याकुल करते हैं। ये काम पशु नहीं कर सकता कि उन गहराइयों में जाके समझे, ये काम मनुष्य कर सकता है, लेकिन नहीं करता, ये उसका दुर्भाग्य है।